Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज का जो टॉपिक है वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं victorian age. Victorian age जो है वो 1837 से 1901 तक चलती है। Victorian age से पहले जो है वो रोमांटिसिज्म की मूवमेंट आती है और रोमांटिक एज चलती है, जिसमें रोमांटिक पोइट्स जो हैं वो पोइट्री लिखते हैं और इंडस्ट्रियलाइजेशन के ख़िलाफ़ जो है वो अपना रिएक्शन देते हैं। इससे पहले एलिजाबेथन एज, ऑगस्टन literature, सारे जो लेक्चर्स हैं वो डिस्कस हो चुके हैं, उनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वो वीडियोस आप पहले देखेंगे तो आपको victorian age के भी अच्छे से समझ आएगी कि victorian age में जो है वो एज ऑफ novels है, एज ऑफ ग्लोरी है फॉर इंग्लैंड, और साथ ही साथ इसमें कौन से मेजर राइटर्स हैं और कौन से मेजर वर्क्स हुए थे वो हम लोग आज की वीडियो में है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो ईरा है victorian age, queen victoria जो है वो 1837 में यहाँ पे इंग्लैंड के अंदर queen बनती हैं। इससे पहले जॉर्ज थर्ड का एरा चल रहा होता है जो कि रोमांटिक एज होती है, उसके बाद जॉर्ज फोर आते हैं, जॉर्ज फोर्थ के बाद जॉर्ज फोर्थ के ब्रदर आते हैं और then victoria जो है वो यहाँ पे 1837 के अंदर queen बनती हैं। अब इसके बाद हम लोग इस नॉवल के अगर इस ईरा की बात करें तो ये ईरा ऑफ नॉवल कहलाता है। इसमें जो है वो novels पे बहुत ज़्यादा वर्क्स हो रहे थे। हर एज स्पेसिफिक है, लाइक पिछली जो रोमांटिक एज है वो रोमांटिक पोइट्री के लिए है, उससे पहले जो एलिजाबेथन एज है उसमें ड्रामा लिखा जा रहा था, उससे उसके बाद जो है अलेक्जेंडर पोप की एज आ जाती है, उसमें सटायर जो था वो बहुत ज़्यादा हो रहा था। Queen Victoria के टाइम पे साइंस के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही थी और इसी वजह से इसको जो है वो period of glory for England कहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग इसके अंदर बात करें इसके इंपॉर्टेंट राइटर्स की from literature point of view, तो चार्ल्स डिकन्स आ जाते हैं। चार्ल्स डिकन्स जो हैं वो मोस्ट डोमिनेंट पर्सनैलिटी हैं in the first half century of the Victorian era. तो जो the Pickwick paper इनका फर्स्ट वर्क है, our mutual friend जो है वो इनका लास्ट वर्क है चार्ल्स डिकन्स का। उसके बाद विलियम थैकरे आ जाते हैं, इनका वैनिटी फेयर जो है वो वर्क इन्होंने अपना नॉवल दिया था इसमें। उसके बाद थ्री bronte सिस्टर्स आ जाती हैं, Charlotte Bronte, Emily Bronte and Anne Bronte. Emily Bronte का वर्क है, एमिली bronte का यहाँ पे वर्क है Wuthering Heights and Anne Bronte का वर्क जेन एयर काफ़ी फेमस है। लेकिन इस टाइम पे victorian age के अंदर एक ये फेमिनिज्म को इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया जा रहा था, वुमेंस को इतनी इंडिपेंडेंस नहीं थी, इतनी फ्रीडम नहीं थी कि वो अपने novels को जो है वो पब्लिश करवा सके अपने ही नाम से। सो, ये एक फॉल्ट था इस एज के अंदर। नेक्स्ट इसके अंदर जो है वो जॉर्ज इलियट आ जाते हैं, जिन्होंने अपना वर्क दिया था मिडल मार्च 1872 के अंदर। और थॉमस हार्डी हैं उसके बाद, जिन्होंने अपना वर्क दिया था under the green wood tree 1872, जज the obscure 1895। ये इनके वर्क्स आ जाते हैं। उसके बाद victorian age के अंदर पोइट्री भी हो रही थी, प्रोज भी हो रही थी। तो पोइट्री के अंदर जो राइटर्स आ जाते हैं वो है Robert Browning, Alfred Tennyson, Thomas Hardy और जी एम हॉपकिंस। अब रॉबर्ट ब्राउनिंग जो है इन्होंने दिया था ड्रामेटिक मोनोलॉग का इंट्रोड्यूस करवाया था। उसके बाद अल्फ्रेड जो है ये जो मीटर और उसमें काफ़ी के मास्टर थे और थॉमस हार्डी ने भी अपनी पोइम्स जो थी वो दी थी। और रुडियार्ड जो किपलिंग है उन्होंने अपना वर्क दिया था वाइट मैन्स बर्डन थ्योरी, वो उसके लिए फेमस थे, लेकिन यहाँ पे उन्होंने पोइट्री भी की थी victorian age के अंदर। उसके बाद मिलानकोली और मैट्रिक्स के लिए जो फेमस है वो है अल्फ्रेड, और ये लॉरेटशिप इन्होंने ऑन की थी victorian age के अंदर। नेक्स्ट जो है वो जी एम हॉपकिंस जो हैं ये पहले पोइट्री की तरफ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे, देन इनको रियलाइज़ हुआ कि इनको रिलीजन की तरफ जाना चाहिए, तो इन्होंने अपना रिलीजन के ऊपर ज़्यादा फोकस कर दिया और अपने जो भी सारे वर्क्स थे उनको जो है जला दिया था। उसके बाद अगर इसमें ड्रामा की बात करें तो ऑस्कर वाइल्ड जो है वो बहुत फेमस है ड्रामा के हवाले से यहाँ पे। उसके बाद जो है इस एज के अंदर एक और जो पोइट्स हैं विक्टोरियन पोइट्स वो हैं चार्ल्स स्विनबर्न और डब्ल्यू बी येट्स। इन्होंने भी जो अपनी पोइम्स थी वो कलेक्शन जो थी वो काफ़ी लेट इनकी पब्लिश हुई थी। वर्क्स तो ये पहले से ही कर रहे थे रोमांटिक एज से ही, लेकिन इनके जो वर्क्स हैं वो पब्लिश बहुत लेट हुए थे। उसके बाद जो है इस एरा के अंदर एक और चीज़ हुई थी कि जो चिल्ड्रंस के लिए था literature वो लिखा जा रहा था, वो इस वजह से था कि चाइल्ड लेबर को स्टॉप करने के लिए था और साथ ही साथ बच्चों जो चिल्ड्रंस के एजुकेशन है उन पे फोकस करने के लिए कि उसको कंपलसरी बनाया जाए और चाइल्ड लेबर को कंट्रोल किया जाए। उस बिकॉज ऑफ उस टाइम पे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रही थी और लेबर क्लास जो बढ़ती जा रही थी, और इस वजह से फिर जो ये मूवमेंट आए, ये एक मूवमेंट आइडिया आया चिल्ड्रंस literature लिखने का भी। और इसके अंदर जो राइटर्स हैं लेविस कैरल हैं, थॉमस ह्यूज हैं, रिचर्ड जेफरीज हैं, चार्ल्स किंग्सले हैं और रुडयार्ड किपलिंग है। इनके जो वर्क्स हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद अगर इस एज victorian age की बात की जाए तो इसमें सुपर नेचुरल और फैंटेसी भी लिखी जा रही थी, जो बहुत मिस्ट्री किस्म के novels भी जो हैं इस टाइम पे जो है वो लिखे जा रहे थे। और अगर इस विक्टोरियन प्रोज की बात की जाए तो इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट नाम आ जाते हैं वो थॉमस मैकॉले आ जाते हैं, थॉमस कार्लाइल आ जाते हैं और जॉन स्टुअर्ट मिल, इनके जो वर्क्स हैं वो आ जाते हैं प्रोज के अंदर भी। सो, ये ओवरऑल हमारी थी victorian age. आई होप कि आपको victorian age की समझ आ गई होगी। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching my video.